नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस समय रेलवे अलग अलग जगहों से समर स्पेशल ट्रेन चला रही है, जिसमें बिहार को भी कई सारे समर स्पेशल ट्रेन की सौगात मिली है। लेकिन एक और यहाँ पर सौगात मिलने जा रही है और ये सौगात जयनगर को मिलने जा रही है। जयनगर से सियालदह के बीच समर स्पेशल ट्रेन 12 मई से इसकी शुरुआत होने जा रही है और ये 30 जून तक चलेगी। लेकिन इस ट्रेन के रूट को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं। समस्तीपुर डीआरएम को लोग ट्वीट कर रहे हैं, इस ट्रेन का रूट जो है वो बदला जाए। तो आइए जानते हैं कौन सा है वो रूट और किस रूट से चलाने की बात की जा रही है। तो पूरी डिटेल इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं, तो बने रहिए हमारे साथ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही वीडियो को शेयर भी करें। साथ ही कमेंट करके भी बताएं कि इस ट्रेन को किस रूट से चलाना चाहिए। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। ये जो ट्रेन इसकी शुरुआत होने वाली है वो सियालदह की ओर से होगी। सियालदह की ओर से झाझा, kiul, barauni, samastipur, darbhanga, मधुबनी के रास्ते सियालदह से ये ट्रेन जयनगर के लिए चलाई जा रही है। और ये train train number zero three one eight seven Sealdah Jaynagar special जो 11 मई से लेकर के 29 जून तक प्रत्येक शनिवार को सियालदह से रात के ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर खुलेगी और अगले दिन आठ बजकर पचपन मिनट पर ये जो है बरौनी पहुंचेगी। 10 बजे समस्तीपुर, 11:10 में दरभंगा और ग्यारह बजकर पचपन मिनट में सकड़ी, बारह बजकर तीस मिनट में मधुबनी रुकते हुए ये ट्रेन दो बजकर पच्चीस मिनट पर जयनगर पहुंच जाएगी। वहीं इस ट्रेन की अगर वापसी की बात करें जयनगर से, तो जयनगर से सियालदह के बीच ये ट्रेन जो है वो 12 मई से 30 जून तक के बीच जो है वो चलेगी। सप्ताह के प्रत्येक रविवार को जयनगर से तीन बजकर पच्चीस मिनट पर प्रस्थान करेगी और तीन बजकर पचास मिनट पर मधुबनी, चार बजकर पंद्रह मिनट पर सकड़ी, पाँच बजकर तीस मिनट पर दरभंगा और छः बजकर पचपन मिनट पर समस्तीपुर और इसके अलावा सात बजकर पचास मिनट पर बरौनी रुकते हुए अगले दिन सुबह में पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर सियालदह पहुंचा देगी। तो ये था इसका रूट और टाईम टेबल जो मैंने आपको बताया। बाकी इसके रूट को लेकर सवाल जो खड़े किए जा रहे हैं, जो ट्वीट किए जा रहे हैं एक्स पर, लोग जो है समस्तीपुर डीआरएम को ट्वीट कर रहे हैं कि इस ट्रेन को दरभंगा समस्तीपुर नहीं बल्कि इस ट्रेन को निर्मली, तमुरिया और सरायगढ़, ललितग्राम, फॉरबिसगंज के रास्ते इस ट्रेन को सियालदह किया जाए, ताकि इस क्षेत्र के लोगों को इस रूट पर जो है एक नई ट्रेन मिले, जिससे लोगों को फ़ायदा तो होगा ही, लेकिन रेलवे को भी यहाँ पर बड़ा फ़ायदा होगा। इस रूट पर अगर इस ट्रेन को चला दी जाती है तो वाकई सुपर हिट साबित होगी। वहीं लोगों का ये भी कहना है कि अगर दरभंगा समस्तीपुर के रास्ते इस ट्रेन को चलाई जाती है सियालदह तक, तो ये ट्रेन जो है वो फ्लॉप साबित होगी। तो इसको लेकर आपके मन में क्या राय है इस ट्रेन के बारे में, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। क्या नए रूट से चलानी चाहिए या फिर वो पुरानी वाली रूट से, ये ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा और अपनी राय जो है वो साझा कीजिएगा। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए देखते रहिए Bihar Express यूट्यूब चैनल।